Hello everyone, welcome to this particular video. और ssc ने यहाँ पे जो है न्यू ईयर गिफ्ट ऑलरेडी सब लोग को दे दिया है। जो नोटिस आपका ट्वेंटी फर्स्ट को आने वाला था, the notice is now here. और यहाँ पे SSC CGL 2020 का वैकेंसीज आप S S C dot nic dot in में भी देख सकते हैं। और साथ ही साथ ये वैकेंसीज का जो नोटिस है ये मैं आप लोग के साथ इस पर्टिकुलर वीडियो में भी शेयर करने वाली हूँ। तो यहाँ पे देखिए कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल एग्जामिनेशन 2020 और आपका ऑनलाइन एप्लीकेशन ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ दिसंबर, यानी कि आज से ही आप फॉर्म को फिलअप करना स्टार्ट कर सकते हैं till thirty first of January. Please do not wait for the last moment और यहाँ पे उससे पहले एडवांस में अपने फॉर्म को आप ज़रूर फिलअप कर दें। टीयर वन एग्जामिनेशन का डेट भी आप लोग को यहाँ पे बता दिया गया है, ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ मई से आपका पेपर स्टार्ट हो जाएगा और सेवेंथ ऑफ जून 2021 तक आपका पेपर यहाँ पे चलेगा। जितने लोगों को पता नहीं है टीयर वन के सिलेबस के बारे में, तो कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल एग्जामिनेशन में आपको ग्रेजुएट होना मैंडेटरी है। और यहाँ पे टीयर वन में रहता है maths, English, reasoning, G A, G S और यहाँ हर एक सेक्शन से आपका 25 क्वेश्चंस रहता है। हर एक क्वेश्चन के लिए आपको टू मार्क्स मिलता है करेक्ट आंसर के लिए, फॉर रॉन्ग आंसर पॉइंट फाइव जो है आपका डिडक्ट होता है। सो टोटल 25 इंटू फोर आपके हंड्रेड क्वेश्चंस रहते हैं और हर एक क्वेश्चन में टू मार्क्स है, तो फिर आपके टोटल मार्क्स जो है वो टू हंड्रेड आपका टीयर वन के लिए रहता है। टीयर टू का डेट अभी नहीं दिया है, it is to be notified later on. अभी हम आते हैं जितने लोगों को यहाँ पे एज को लेके डाउटफुल है कि एज यहाँ पे आपका क्या होगा, तो ज़्यादातर पोस्ट के लिए तो आपका थर्टी इयर्स है, लेकिन डेट ऑफ बर्थ को लेके जो आपका काफ़ी लोगों को कंसर्न था बहुत समय से कि एज यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ किस डेट से पहले होना चाहिए, तो इस नोटिस में आपका साफ जैसे हमेशा रहता है वैसे बता दिया गया है। सिक्स फाइव ज़ीरो सिक्स आपके टेंटेटिव वैकेंसी है फॉर द ग्रुप बी, और जिसमें आपको गैजेटेड पोस्ट रहेंगे टू फिफ्टी, नॉन गैजेटेड रहेंगे थ्री फाइव वन थ्री और ग्रुप सी के लिए टू सेवन फोर थ्री पोस्ट्स आपका यहाँ पे है। Then coming to the age limit, as on first of January twenty twenty one, age limit Jin post के लिए ट्वेंटी सेवन ईयर्स है उन पोस्ट के लिए candidate must not be born earlier than second of January nineteen ninety four. आप यहाँ पे अगर आप किसी का डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे सेकंड को है तो आप अप्लाई कर सकते हैं, आपका फॉर्म यहाँ पे एक्सेप्ट कर लेगा। फिर भी अगर आप वेरीफाई करना चाहते हैं आप अप्लाई करने का कोशिश करके देख सकते हैं, फॉर्म लेगा ही नहीं, राइट। जिसके लिए यहाँ पे थर्टी टू एज है जिन पोस्ट के लिए, वहाँ पे आपका must not be born earlier than 1991 second of January. Again सारे असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर, सारे ए ए ओ वाले पोस्ट, वो सब के लिए थर्टी इयर्स आपका जो है सबके लिए है। जो स्टेटिस्टिक्स वाला है वहाँ पे आपका थर्टी टू एज लिमिट है and in that case candidate must not be born earlier than second of January 1989। So ये आप फॉर्म फिलअप करने का कोशिश करके देख सकते हैं और अगर यहाँ पे किसी के पास कोई स्पेशल कैटेगरी है तो आपको यहाँ पे एज रिलैक्सेशन भी एज यूजुअल मिलता है। So I think that will be enough for this particular video. बाकी आप इस नोटिस को गो थ्रू कर सकते हैं Website से। कंप्यूटर बेस्ड जो आपका एग्जामिनेशन होगा, सीबीटी जैसा हो रहा है, उसका सिलेबस आपको यहाँ पे साफ दिया हुआ है। Reasoning, general awareness, quantitative aptitude और इंग्लिश। 25 क्वेश्चंस हर एक सेक्शन में रहता है, 2 marks for each question, so there will be 50 marks हर एक में और आपका टोटल 100 क्वेश्चंस के लिए आपको 200 मार्क्स जो है मिलता है। उसके बाद टीयर टू के लिए पेपर वन और पेपर टू ये सबको लिखना होता है, मतलब मैथ्स आपको 100 मार्क्स का लिखना होता है, आपको एमसीक्यू सॉल्व करना है 100 मार्क्स का, हर एक क्वेश्चन के लिए टू मार्क्स मिलेंगे तो 200 मार्क्स का। इंग्लिश हर एक क्वेश्चन के लिए वन मार्क है तो टोटल आपका 200 मार्क्स। तो ये 400 मार्क्स का पेपर तो सबने देना ही है। उसके बाद जो स्टेटिस्टिक्स वाले पोस्ट है उसके लिए आपको 100 मार्क्स का स्टेटिस्टिक्स का पेपर देना है, जिसके लिए 200 मार्क्स रहेगा। और जितने लोग को यहाँ पे फिनेंस और इकोनॉमिक्स का पेपर देना पड़ेगा उनके लिए भी 100 क्वेश्चंस 200 मार्क्स, ठीक है। टीयर वन और टीयर टू दोनों ऑब्जेक्टिव टाइप होता है, यानी कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रहता है। क्वेश्चंस हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही रहेंगे except the English comprehensive part. यहाँ पे आपको इंग्लिश में करना पड़ेगा और बाकी आपको जो है बाइलिंगुअल माने कि दोनों लैंग्वेज में आपको मिल जाएगा। For each correct answer in tier one as we have already discuss plus two आपको मिलते हैं, फॉर नेगेटिव पॉइंट फाइव आपका माइनस हो जाता है। टीयर टू में हालांकि जहां पे आपको वन क्वेश्चन के लिए वन मार्क्स है वहां पे आपका पॉइंट टू फाइव कटेगा वन फोर्थ रूल के हिसाब से, और जहां पे टू मार्क्स है वहां पे वन फोर्थ के हिसाब से पॉइंट फाइव कटेगा, ठीक है। तो ये डिटेल नोटिस आपको Website पे मिल जाएगा, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा, आप उसको गो थ्रू कर सकते हैं।